Hello friends, welcome to my YouTube channel Sumit smart study. आज हम कलर बेस्ड Puzzle बनाने जा रहे हैं, जिसमें हम Cross Method का यूज़ करेंगे, जो मैंने अपने पिछली वीडियोस में बनाया है। आप चाहें तो वहाँ जाके देख सकते हैं। चलिए हम Puzzle पे चलते हैं। इसमें सेवन पर्सन है, A B C D E F G, who all like different colours, green, red, blue, yellow, black, pink and white, but not necessary in the same order. चलिए ठीक है, तो हम बॉक्स बना लेते हैं। जितना जल्दी आप इस बॉक्स को बनाएंगे उतना जल्दी आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर्सन के नाम लिख देते हैं और यहाँ पे कलर लिख देते हैं। जितना शॉर्ट में आप लिखेंगे उतना आपका टाइम बचेगा। ठीक है, हम यहाँ क्वेश्चन शुरू करते हैं। D likes black colour, D को ब्लैक कलर पसंद है, तो आप टिक कर दीजिए और बाकी ऊपर नीचे आप इसको क्रॉस कर दीजिए और लेफ्ट राइट भी इसको क्रॉस कर दीजिए। कह रहा है neither A nor E likes pink colour, ना ही ए और ना ही ई को पिंक कलर पसंद है, तो ए और ई के सामने पिंक कलर पे आप क्रॉस कर दीजिए। फिर कह रहा है neither F nor A like yellow colour, ना ही ए को और ना ही एफ को येलो कलर पसंद है। फिर कह रहा है कि neither A B E likes green colour, तो ए बी और ई को ग्रीन कलर पसंद नहीं है, तो ए बी और ई को ग्रीन कलर पसंद नहीं है। Neither B nor E likes yellow colour, B और ई को येलो कलर पसंद नहीं है, तो बी और ई पे हम क्रॉस कर देंगे। Neither C nor F like green colour, C और एफ ग्रीन कलर को नहीं पसंद करते हैं। B does not like pink and white colour, B को पिंक और वाइट कलर नहीं पसंद है। और A does not like white and red colour, A को वाइट और रेड कलर नहीं पसंद है। चलिए यहाँ हमने क्वेश्चन को नोट डाउन कर लिया है। अब आप इस अब आप हम इसको Solve करेंगे। देखिए हम साफ देख सकते हैं कि ए की लाइन में जो एक ही बॉक्स खाली है, तो आप इसको टिक कर देंगे, बाकी आप क्रॉस कर देंगे।
उसके बाद बी में देखेंगे तो आप सिर्फ एक बॉक्स खाली है, आप इसको टिक कर देंगे, बाकी आप क्रॉस कर देंगे। सी में आप देखेंगे तो तीन बॉक्सेस खाली हैं, आप इसमें नहीं अभी कर, कुछ कर सकते हैं, आप आगे देखिए। डी का हमें पता चल चुका है ब्लैक है। ई में देखिए एक बॉक्स खाली है तो हम इसको टिक करेंगे और बाकी को क्रॉस कर देंगे। एफ में आएंगे <clears throat> तो इसमें भी एक बॉक्स खाली है, आप इसको टिक कर देंगे। अब हम देखेंगे सी में सिर्फ एक बॉक्स खाली है तो आप इसको टिक कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा सी को येलो पसंद है, तो टिक कर देंगे तो यहाँ पे क्रॉस हो जाएगा और जी का हमें पता चल जाएगा जी का ग्रीन। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कितनी जल्दी हम इस Puzzle को इस मेथड से Solve कर सकते हैं। और ए का ब्लू हो गया है, बी का आपका रेड हो गया, सी का आपका येलो हो गया, डी का आपका ब्लैक हो गया, ई का आपका वाइट हो गया, एफ का आपका पिंक हो गया और जी का आपका ग्रीन हो गया। तो ये Puzzle हम बहुत आसानी से इस मेथड से Solve कर सकते हैं। आप चाहें तो इसको अच्छे से प्रैक्टिस करें और जितनी कम समय में आप इसको बनाएंगे उतना जल्दी आप क्वेश्चन को एग्ज़ाम में Solve कर पाएंगे। Okay, thank you for watching my video. Please like, subscribe and share with your friends. Thank you.